जापान में ओसाका शेहर के निकट गाव में एक विद्वान संत रहते थे। एक दिन संत अपने एक अनुयाई के साथ सुबह की सेर कर रहे थे। अचानक एक व्यक्ति उनके निकट आया और उन्हें भला बुरा कहने लगा। संत मुसकरा कर चल दिये। संत पर कोई असर न द नहीं हुआ तो वह व्यक्ति निराश होकर रास्ते से हट गए। उस व्यक्ति के जाते ही एक अनुयाई ने संत से पूछा आपने उस दुष्ट की बातों का कोई जवाब। क्यों नहीं दिया। वह बोलता रहा और आप मुसकराते रहे। क्या आपको उसकी बातों से संत कुछ नहीं बोले और अपने अनुयाई को पीछे आने का इशारा किया कुछ देर बाद संत के साथ वह अनुयाई कक्ष में पहुचा. संत बोले, तुम यहीं रुको, मैं अंदर से अभी आता हूँ। कुछ देर बाद संत अपने कमरे से निकले तो उनके हाथों में कु अनुयाई ने उस कपड़े को हाथ में लेते ही उन कपड़ों को दूर फेंक दिया। यही वजह थी कि मुझे उसकी बातों से कोई फर्क नहीं पड़ा।